ठीक है, एक एक सवाल मैं आप तीनों से लेना चाहूंगा। ना मैं कांग्रेस की बात करता, ना मैं बीजेपी की बात करूंगा, ना मैं किसी पार्टी विचारधारा की बात करूंगा। एक सवाल युवाओं के लिए है जिसका जवाब मैं चाहूंगा कि आप तीनों ईमानदारी से दें कि इसका समाधान क्या हो सकता है। इस वक्त देश के अंदर क्या हो रहा है कि फिलहाल क्योंकि Antrim Budget है और ऐसे में उम्मीद हम कर रहे थे कि कहीं ना कहीं इससे भी जुड़ा हुआ कुछ इससे मिल जाए। इस वक्त देश में हो रहा है कि पढ़े लिखे जो हमारे युवा हैं वो लगातार बढ़ते जा रहे हैं और पढ़े लिखे युवाओं में बेरोजगारी जो है वो साफ तौर पर नजर आ रही है। यानी ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट हर साल लाखों की संख्या में हर राज्य से निकलते हैं, पर उन्हें रोजगार मिल जाए उसकी एक प्रतिशत भी गारंटी नहीं है। ना कोई राज्य सरकार दे पा रही, ना कोई केंद्र सरकार दे पा रही। पढ़ी लिखी बेरोजगारी का क्या किया जा सकता है? नितेश जी।
इसमें मैं कहना चाहूँगा कि देश में जो रोजगार की स्थिति है वो बहुत विचित्र है कि एक अच्छा व्यक्ति को रोजगार भी नहीं मिल पा रहा और जिसको जो रोजगार देने वाले हैं जो रोजगार देने वाले हैं उनको अच्छे लोग नहीं मिल पा रहे।
हम्म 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 समय सीमित है, मैं चाहूंगा कि आप कंक्लूड। जी
तो इसमें देश की शिक्षा नीति की थोड़ी कमी है, उसका अगर सुधारा जाए और उसको रोजगारोन्मुख बनाया जाए तो उसका फायदा ये होगा कि एक साल दो साल के ऐसे स्किल्ड कोर्सेज करवा के कि बिल्कुल।
हम्म ठीक है, यानी एजुकेशन में प्रोडक्टिविटी लाई जाए तो उससे समाधान हो सकता है। हाँ। हरिशंकर जी, आपको क्या लगता है?
सर मैं कहना चाहूँगा कि स्किल इंडिया का हमने चलाया था, उससे स्किल्ड किए हैं युवाओं को।
हम्म
सेकंड, नई शिक्षा नीति लेके आए, वो केवल प्रैक्टिकल अप्रोच के ऊपर आधारित है, जिससे लोग केवल एक मैकलो शिक्षा पद्धति में पहले हम पढ़े लिखे क्लर्क तैयार हो रहे थे, वो नहीं, हम खुद हाथ के हुनर हों, खुद में अपना रोजगार परख होंगे।
हम्म तो हम कर पाएंगे। हम उम्मीद करते हैं कि ये सही प्रकार से लागू भी हो ताकि देश के युवाओं का भला हो।
यस यस,
सीबी यादव जी, एक राय आपसे भी।
विकेंद्रिक विकेंद्रीकृत योजना बनानी पड़ेगी, गांव आधारित योजनाएं। हम कॉर्पोरेट आधारित ट्रिकल डाउन थ्योरी अपना रहे हैं, ऊपर ऊपर डेवलपमेंट करेंगे तो नीचे रोजगार बढ़ जाएगा, नहीं, हमें नीचे के स्तर पर हमको मध्यम और लघु इकाइयों को डेवलप करना पड़ेगा और सरकारी क्षेत्र को खत्म नहीं कर सकते क्योंकि वो आदर्श नियोक्ता होता है, जो खत्म कर रहे हैं उसकी वजह से हमारा पूरा सिस्टम कोलैप्स मारेगा।
हम्म हम्म जड़ से शुरुआत करनी चाहिए। जी जी, तो ऐसे में जड़ से शुरुआत करने की जरूरत है। और देखिए, आज Antrim Budget पेश हुआ है, आप सभी की जो राय है वो कहीं ना कहीं दर्शकों के लिए बेहद महत्वपूर्ण रही, बहुत जरूरी थी आज की ये जो चर्चा और बेहद महत्वपूर्ण जानकारी जो है आप सभी ने साझा की उनके साथ में, सभी दर्शकों के साथ में। बहुत बहुत आभार, आप तीनों इस पूरी चर्चा में शामिल हुए और पूरी चर्चा को आपने सार्थक बनाया।
धन्यवाद सर।
इसके साथ ही मैं बताना चाहूंगा, देशवासियों को बड़ी राहत मिलने की उम्मीदें थी क्योंकि आज Antrim Budget पेश किया गया है। कई सारे सेक्टर इसमें रहे जिनको छूने की कोशिश भी की गई, पुरानी योजनाओं को लेकर उन्हें आगे बढ़ाने के लिए उसमें गुंजाइश करने की कोशिश की गई, लेकिन क्योंकि Antrim Budget था तो ऐसे में कोई बहुत बड़ी घोषणा हो जाए या कोई बहुत बड़ी योजना आ जाए ऐसी उम्मीद हम कर भी नहीं सकते थे। ऐसे में फिलहाल मिला जुला जो असर है वो देखने को मिल रहा है, मिली जुली प्रतिक्रिया इसको लेकर देखने को मिल रही है। चर्चा इस पूरे विषय को लेकर आज जो की गई उसका कंक्लूजन यही निकलता है कि फिलहाल मिला जुला असर जो है वो पब्लिक के लिए होगा। सीधे तौर पर हम ये कहें कि वर्तमान में आपको कोई बहुत बड़ी योजना मिल गई वो इसमें शामिल नहीं था। फ्यूचर को लेकर आज का बजट कहा जा सकता है। बहुत बहुत धन्यवाद, आप सब चर्चा में शामिल हुए और बहुत बहुत धन्यवाद तमाम दर्शकों के लिए जो हमारे साथ जुड़े रहे। नमस्कार।